दिल वाले दुलनिया ले जाएंगे 1995 में बनी हिंदी भासा की फिल्म है और फिल्म को डिरेक्ट किये हैं आदिती चौपड़ा ने सारुक खान काजोल और अमिरीस पुरी फिल्म के प्रमुख कलाकारों में से थें और फिल्म को 1995 में 20 अक्टूबर को पूरे भारत में रिलिज किया गया था और इस फिल्म ने भारत से पूरी 58 करोड रुपय की कमाई की थी और ये फिल्म बिदेशों में सत्रा करोड पांच लाख रुपया की कमाई की थी और बिदेश में ये फिल्म हिंदी सिनेमा की सबसे सफल फिल्म मानी जाती है इस फिल्म का किसी भी सिनेमा घरों में चलने का सबसे ज़्यादा क्रिती मान है और मार्च में 2019 में इसने मुंबई के मराठा मंदिल में 700 हपते तक चलने का कृतीमान बनाया इससे पहले ये कृतीमान सोले के नाम था जो की करीब साड़े पांच साल तक एक ही सिनेमा घरों में चली थी अपनी पहले परदर्शन के 20 साल बाद 2019 तक यह अभी भी मुंबई के मराठा मंदिल सिनेमा घरों में दिखाया जा रहा है दिल वाले दुलनिया ले जाएंगे इस मुवी ने पूरे इंडिया में बहुत जादे रिकॉर्ड बनाए है तो दोस्तों क्या आप भी दिल वाले दुलनिया मुवी देखे हैं तो कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताना की मुवी आपको कैसी लगी और अगर आप भी सारुखान के बहुत बड़े फैन हो तो वीडियो को दिल से लाइक करना और हमारा चैनल से अनिमेंटिक्स रेवी उ सब्सक्राइब करना बुलना